Hello friends, Radhe Krishna. Friends, aloe vera में त्वचा से लेकर पेट तक की सारी समस्याओं को समाप्त करने की, समस्याओं को सॉल्व करने की पूरी सक्षमता है। यह त्वचा और बालों को सही करता है, पाचन संबंधी जो भी समस्या होती है उन्हें सही करता है, पेट संबंधी जो भी समस्या होती है उन्हें सही करता है। अब एलोवेरा के गुणों को तो हम सभी जानते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि इस पर एक प्रकार का फूल खिलता है। यह सर्दियों के मौसम में यानी कि नवंबर दिसंबर के मौसम में यह फूल आता है और इस फूल के बेनिफिट्स जानकर आप चौंक जाएंगे, क्योंकि इसके बेनिफिट्स इसकी पत्तियों से भी कई गुना ज़्यादा होते हैं। इसके जो मेडिसिन प्रॉपर्टीज़ होती हैं बहुत ज़्यादा होती हैं। इसके ऊपर जो फूल आता है, यदि हम इनका यूज़ ना करें तो यह झड़ जाता है और उसका कोई फ़ायदा नहीं होता। जो ये फूल होते हैं उसके अंदर छोटे-छोटे से इसके बीज भी होते हैं। यदि इन बीजों को हम यदि कहीं किसी मिट्टी में डाल दें तो वहाँ पर एलोवेरा के नए प्लांट्स भी आ जाते हैं। अब बात आती है कि हम इसका यूज़ कहाँ करेंगे इन फूलों का। तो जो इसकी पत्तियाँ होती हैं ना, इन पत्तियों को आप तोड़ लें। इन पत्तियों में बहुत कम रस होता है, एक पत्ती में केवल एक बूंद रस ही निकलता है। तो आप तीन से चार पत्ती लें। तो जब आप चम्मच में इस रस को निकालेंगे ना, तो एक पत्ती में केवल एक बूंद रस निकलेगा और उसमें थोड़ा सा आपको मिलाना है नारियल का तेल। अब इन्हें मिलाकर आप फटी एड़ियों पर रात भर लगे रहने दें, तो सुबह तक आप देखेंगे आपकी जो एड़ियां हैं ना फटी हुई बिल्कुल सही हो जाएंगी। और कई बार चेहरे पर, स्किन पर दाग धब्बे हो जाते हैं, तो नारियल का तेल मिलाकर उस पर लगाया जाता है। जब इस रस को मिलाकर, तो वह दाग धब्बे भी बिल्कुल चले जाते हैं। अब यहाँ पर आप वीडियो में देख रहे होंगे कि यह देखिए, इस तरह पत्ती को आपको लेना है, इसे मसलना है और इसमें एक तरह से रस निकलता है। यह तो मैं हाथ में ले रही हूँ, यदि आप चम्मच में लोगे तो इस यह रस आपको एक से दो बूंद रस निकल जाएगा एक पत्ती के अंदर से। तो ये देखिए, यह बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। यदि हम इसे वेस्ट ना करें तो बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं इससे। तो यह वीडियो मैं यह मानती हूँ आपके ज़रूर काम आया होगा। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। यदि आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें। मिलते हैं अगले किसी यूज़फुल वीडियो में।